नमस्कार, capital TV की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं साइमा। लोकसभा चुनाव से पहले दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी पर जो विपक्ष छाती पीट रहा है, उसे ये खबर जरूर देखनी चाहिए कि किस तरीके से केजरीवाल के चेले विदेशों में अपनी असलियत दिखा रहे हैं। केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद दिल्ली में बवाल को बढ़ाने की बजाय ये देखना चाहिए कि विदेश में बैठकर Aam Aadmi Party के नेता राघव चड्ढा कर क्या रहे हैं। केजरीवाल की गिरफ्तारी होने के बावजूद भी राघव चड्ढा आखिर क्यों वापस नहीं आए, तो इसका जवाब हम आपको इस रिपोर्ट में देंगे और आपको ये भी बताएंगे एक धमाकेदार खुलासे के साथ कि कैसे अरविंद केजरीवाल को लेकर जिस तरीके से मनगढ़ंत कहानियां बनाकर राजनीतिक रोटियां सेकने की कोशिश की जा रही है, वो किस तरीके से झूठ है और असल में खबर है क्या। तो चलिए सब कुछ आपको सिलसिलेवार तरीके से समझाते हैं और बताते हैं कि कैसे केजरीवाल के नाम पर विपक्षी पार्टियां अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने की कोशिश कर रही हैं। दिल्ली शराब घोटाले में अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो चुके हैं, विपक्ष छाती पीट रहा है, लेकिन Aam Aadmi Party पर खालिस्तान समर्थक होने के आरोप पहली बार नहीं कई बार लग चुके हैं। इसका ताजा सबूत हाल ही में देखने को तब मिला जब Aam Aadmi Party के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा आंख का ऑपरेशन कराने ब्रिटेन पहुंचे और वहां पहुंचते ही उन्होंने खालिस्तान समर्थक ब्रिटिश सांसद प्रीत गिल से मुलाकात की। इसकी तस्वीर भी वायरल है। ये भी किसी से छुपा नहीं है कि भारत में खालिस्तान आंदोलन को अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए हवा देती रही है। अमेरिका जिस तरीके से खालिस्तानी आतंकवादी गुरवंत सिंह पन्नू का बचाव करती है, उससे भी साफ है कि पन्नू उसका एसेट है। क्या भारत में भी अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए के एसेट है? केजरीवाल जब एक सरकारी कर्मचारी थे, उसी वक्त से अपने एनजीओ के लिए फोर्ड फाउंडेशन से फंडिंग लेते रहे हैं। फोर्ड फाउंडेशन को सीआईए फंडिंग करती है। ऐसे में सवाल तो उठना लाजमी है कि सीआईए, फोर्ड फाउंडेशन और केजरीवाल के बीच में कोई कनेक्शन है क्या? केजरीवाल के आवास से ईडी अधिकारियों से जुड़े दस्तावेज बरामद होना क्या इस तरफ इशारा कर रहा है कि भारत के खिलाफ कोई बड़ी अंतरराष्ट्रीय साजिश रची जा रही है? अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए के डिक्लासिफाइड दस्तावेज के मुताबिक फोर्ड फाउंडेशन की परियोजनाओं के वित्त पोषण में सीआईए का उनका भागीदार रहा है। परियोजनाएं राजनीतिक और मनोवैज्ञानिक युद्ध में भी शामिल हैं। जनवरी 2000 में अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया ने एक एनजीओ संपूर्ण परिवर्तन उर्फ परिवर्तन शुरू किया।
इसकी शुरुआत ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की मदद से की गई थी, लेकिन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को फंडिंग कौन कर रहा था? फंडिंग कर रहा था फोर्ड फाउंडेशन और deep state agent George Soros. साल 2002 में फोर्ड फाउंडेशन ने केजरीवाल के वित्त पोषित एनजीओ संपूर्ण परिवर्तन और परिवर्तन को सीधे फंड देना शुरू कर दिया। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि उस वक्त भी एक सरकारी कर्मचारी थे। साल 2004 में अरविंद केजरीवाल अशोका फेलो बने। क्या आप ये जानते हैं कि अशोका में फेलोशिप का वित्त पोषण कौन करता है? यहाँ भी फोर्ड फाउंडेशन ही फंडिंग करता है। अरविंद केजरीवाल को 2006 में एमरजेंट लीडरशिप की श्रेणी में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला। आप ये जानकर और ज्यादा चौंक जाएंगे कि इस पुरस्कार के लिए फंडिंग फोर्ड फाउंडेशन ही करता है। साल 2004 में एडमिरल लक्ष्मी नारायण रामदास PVSM, AVSM, VRC, VSM सेवानिवृत्त पूर्व सेना प्रमुख को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला। बाद में एल रामदास आपके आंतरिक लोकपाल बने। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता एल रामदास की बेटी कविता रामदास फोर्ड फाउंडेशन के अध्यक्ष की वरिष्ठ सलाहकार हैं और पहले कई सालों तक भारत में फोर्ड फाउंडेशन के देश प्रतिनिधि के रूप में काम कर चुकी हैं। उन्होंने जॉर्ज सोरोस के ओपन सोसाइटी फाउंडेशन के साथ भी काम किया है। केजरीवाल को 2006 में एड इंडिया एनजीओ की तरफ से एड साथी के रूप में चुना गया था। एड साथी को बिना विशिष्ट परियोजना के धन प्रचार और समर्थन प्राप्त होता है। फिर इस एनजीओ को फोर्ड फाउंडेशन से भी फंड मिलना शुरू हो जाता है। मेधा पाटकर को भी एड इंडिया फंडिंग कर रही थी। केजरीवाल उसके काम को बढ़ावा देने में भी पूरी तरीके से शामिल थे। एक वक्त गुजरात में मेधा पाटकर को Aam Aadmi Party की मुख्यमंत्री चेहरा बनाने की भी बात चल रही थी। वही मेधा पाटकर ने भी Aam Aadmi Party का खुलकर समर्थन भी किया था। अगस्त 2005 में अरविंद केजरीवाल ने अपने एनजीओ परिवर्तन की जगह पर एक और एनजीओ कबीर शुरू किया। लेकिन दिलचस्प बात तो यह है कि कबीर को पहले ही दिन से फोर्ड फाउंडेशन की तरफ से वित्त पोषित किया गया था। 2008 में इंफोसिस के नारायण मूर्ति फोर्ड फाउंडेशन के भरोसेमंद बन गए। 2014 में इंफोसिस के पूर्व निदेशक बालाकृष्णन Aam Aadmi Party में शामिल हो गए। ऑनलाइन रिकॉर्ड के मुताबिक केजरीवाल के एनजीओ कबीर को 1999 में दिल्ली में पंजीकृत किया गया था। लेकिन यहां पर हैरानी वाली बात और दिलचस्प बात यह है कि कबीर का पता उसी इमारत में था जहां उस वक्त एमनेस्टी इंटरनेशनल काम कर रही थी। एमनेस्टी वही एनजीओ है जो अब भारत में प्रतिबंधित है और इसे फोर्ड फाउंडेशन से करोड़ों रुपए का अनुदान भी मिलता है। अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए के कई दस्तावेज हैं जो ये साफ तौर पर स्पष्ट करते हैं कि सीआईए, फोर्ड फाउंडेशन और मैग्सेसे पुरस्कार के बीच में संबंध है।
भारत में आम चुनाव 2024 की घोषणा के बीच राघव चड्ढा का लंदन में होना और ब्रिटिश सांसद प्रीत गिल से मुलाकात भी चौंकाने वाली है। अलगाववाद और खालिस्तान का समर्थन करने वाले तत्वों से इस तरीके से मुलाकात पर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। आपको बता दें कि केजरीवाल पर ईडी के अधिकारियों की जासूसी करने का भी आरोप लगा है और दूसरी तरफ राघव चड्ढा विदेश में खालिस्तानी समर्थकों के साथ फोटो खिंचवा रहे हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री और Aam Aadmi Party के संयोजक अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें इस मामले में और ज्यादा बढ़ सकती हैं। सूत्रों के मुताबिक अरविंद केजरीवाल प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारियों की जासूसी कर रहे थे। जांच एजेंसी को भी इसके सबूत मिले हैं। ईडी के शीर्ष दो अफसरों की लगातार जानकारी भी जुटाई जा रही थी और ईडी की टीम ने केजरीवाल के आवास से कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज भी बरामद किए हैं। केजरीवाल पर कथित शराब घोटाले से जुड़े धन शोधन मामले में एक्शन लिया गया। सूत्रों के मुताबिक दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ईडी अधिकारियों की जासूसी करवा रहे थे। ईडी ने छापेमारी के दौरान दस्तावेज बरामद किए हैं। कहा जा रहा है कि इस मामले में ईडी कार्रवाई भी कर सकती है। ऐसे में आने वाले दिनों में केजरीवाल की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ सकती हैं। ईडी अधिकारियों ने केजरीवाल पर शिकंजा कसने की तैयारी शुरू कर दी है और ये ऐसे दस्तावेज हैं जो केजरीवाल पर गंभीर सवाल खड़ा कर रहे हैं और उनकी मुश्किलें भी बढ़ा रहे हैं। ईडी का कहना है कि केजरीवाल के आवास से 150 पेज के दस्तावेज मिले हैं। इसमें ईडी अफसर के परिवार के बारे में जानकारी लिखी हुई है। कुछ अफसरों के काम, परिवार और उनकी संपत्ति के बारे में भी जानकारी जुटाई जा रही थी और ये दस्तावेज एक तरह से गैर कानूनी माने गए हैं। ईडी की टीम ने इस दस्तावेज को अपने सीनियर अफसरों को भेज दिया है। कहा जा रहा है कि इन दस्तावेजों से केजरीवाल की मुश्किलें बढ़ना बिल्कुल तय है। सूत्रों के मुताबिक सुरक्षा कारणों से दोनों अधिकारियों की पहचान गुप्त रखी गई है और जांच एजेंसी ने आधिकारिक पंचनामा में दस्तावेज को दर्ज किया है। एक अफसर संयुक्त निदेशक स्तर के हैं। वर्तमान में वो कथित एक्साइज पॉलिसी घोटाले की जांच में भी शामिल हैं। ईडी की टीम ने केजरीवाल के आवास पर छापा मारा था और वहां तलाशी ली थी। केजरीवाल से करीब दो घंटे तक पूछताछ की गई और उसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था और जांच टीम अपने साथ दफ्तर लेकर चली गई। केजरीवाल ने ईडी के लॉकअप में अपनी रात गुजारी और वहीं अब वो कस्टडी में है। हालांकि केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में कैविएट दाखिल की गई। सुप्रीम कोर्ट में तीन जजों की बेंच में सुनवाई होने जा रही थी, लेकिन केजरीवाल ने उससे पहले ही अपनी याचिका वापस ले ली और निचली अदालत में जाने का फैसला लिया। अब दिल्ली हाईकोर्ट में अरविंद केजरीवाल की याचिका पर 27 मार्च को सुनवाई होनी है। दरअसल भ्रष्टाचार मुक्त दिल्ली बनाने के वादे के साथ सत्ता में आए केजरीवाल की Aam Aadmi Party की सरकार खुद भ्रष्टाचार और घोटाले के दलदल में धंसती चली गई है। केजरीवाल सरकार घोटालों को छिपाने के लिए एक एक के बाद नए नए घोटाले करते ही जा रहे थे। पार्टी के एक के बाद एक कई विधायक और मंत्री आरोपों में घिरने के बाद जेल भी गए। कई मंत्री अब भी जेल में हैं, लेकिन राजनीति में नैतिकता की बात करने वाले केजरीवाल खुद गिरफ्तार होने के बाद भी पद छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में अब उनके पुराने बयानों को लोग शेयर कर रहे हैं और उन पर तंज कसा जा रहा है। लोग कह रहे हैं कि भारतीय राजनीति में अब तक जिन पर भी आरोप लगे उन्होंने इस्तीफे दे दिए। यहां तक कि लालू प्रसाद यादव, हेमंत सोरेन जैसे नेताओं ने भी जेल जाने से पहले इस्तीफा दे दिया, लेकिन केजरीवाल जेल जाने के बाद भी इस्तीफा क्यों नहीं दे रहे हैं? अब तो Aam Aadmi Party की सहयोगी पार्टी कांग्रेस के नेता भी केजरीवाल से नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देने की मांग करने लगे हैं। महाराष्ट्र कांग्रेस के नेता संजय निरुपम ने कहा है कि अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा दे देना चाहिए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर उन्होंने लिखा है कि केजरीवाल भारतीय राजनीति में नैतिकता की जो नई परिभाषा लिख रहे हैं, उसने मुझे ये पोस्ट लिखने के लिए मजबूर कर दिया। एक वक्त था जब एक हवाला कारोबारी जैन की कथित डायरी में आडवाणी जी, माधव राव सिंधिया और कमलनाथ जैसे नेताओं के नाम आए थे और उन पर रिश्वत लेने के आरोप लगे, तब उन्होंने नैतिकता का तकाजा देकर तत्काल अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। लाल बहादुर शास्त्री ने एक ट्रेन दुर्घटना पर इस्तीफा दे दिया और अभी हाल ही में जब वो इंडिया अगेंस्ट करप्शन का तमाशा पूरे देश में दिखा रहे थे, तब यूपीए सरकार के मंत्रियों ने भ्रष्टाचार के छिछले आरोपों पर भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया। झारखंड के मुख्यमंत्री इसका सबसे ताजा तरीन उदाहरण है। हालांकि इसके बाद भी अरविंद केजरीवाल को लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं और उनको ये कहा जा रहा है कि आखिर वो अपने पद से इस्तीफा क्यों नहीं दे रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ अब उन पर खालिस्तानी होने के आरोप भी लगाए जा रहे हैं और राघव चड्ढा की फोटो वायरल होने के बाद Aam Aadmi Party पूरी तरीके से घिरती हुई नजर आ रही है। आपका क्या मानना है इस पूरी रिपोर्ट को लेकर, कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।